आरजीकर अस्पताल भ्रश्टाचार मामले में ED की एंट्री हो गई है बित्य अलेमित्ता मामले की ED की जान्ट शुरू हो गई है ED ने मनी लॉंडरिंग का मामला भी दर्ज किया इस पर और जाता जानकारिक लिए हमाई साथ TV9 भारत पर अश्चामागता जीतेंद्र शुरू गई है जीतेंद्र ED ने मनी लॉंडरिंग का मामला दर्ज कर लिया है क्योंकि तमाम तरह की जानकारियां सामने आ रही थी कि किस तरह से टेंडर निकाले गए किस तरह से जो नियम कानून थे उनका उलंगन क्या गया क्या-क्या मामला इसमें अभी तक ED के रडार पर है जो सामने आ रहा है जो बिल्कुल देखे जिस वक्त CB.AI ने केस की जाच अपने हाथ में ली उस दोराल सबसे पहले CB.AI रेप और मर्डर की मामले की तफ्तीश कर रही थी लेकिन तफ्तीश करते करते CB.AI को जानकारी मिली कि दरसल अस्पताल के अंदर तमाम तरीके की वितिये एनिमित्ताय देखी गई है जिसको लेकर लगातार शिकायते भी आ रही थी तो लियादा सबसे पहले CB.AI ने करेप्शन के एक F.I.R. दर्च के लिए जिसमें संदीब गोश्ट और तीन कंपनियों के नाम ते जो की सीदे आरजी कार अस्पताल से जुड़ी हुई थी इसके बाद अब E.D. की भी इस पूरे मामले में एंट्री हो गई यानि की अब दो दो जाँच एजेंसिया वितिया एनी मित्ता है जो की अस्पताल के अंदर हो रही थी उनको लेकर अपनी तफ्तीश कर रही है फिलाल E.D. ने PMLA के तहट इसमें मुकदमा दर्च कर लिया है E.D. ने जो अपनी ECIR दर्च की है वो सीदा संधीब घोश और कुछ कंपनियों के किलाव दर्च किया इसके लावा इसमें कुछ प्राइवेट परसंस के भी नेम है तो लियादा जल्दी अभी इसमामने में E.D. भी संधीब घोश से पूश ताच कर सकती है इसके अलावा जिन कंपनियों के नाम सामने आए जिनको बखायदा अस्पताल की तरफ से अलग-अलग मेडिकल एक्विपेंट्स के लिए टेंडर दिया गया था पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से जो बाइक मिली हुई थी उसी से ये संजे रॉय चलता था ये क्या मामला है और उसकी भूमी का थी क्या आखर पिल्कुल देखिए तीन दिन पहले सी बी आई ने बकायदा संजे रॉय की जो बाइक थी जिसका इस्तमाल कर रहा था जिसके ओपर खासता और से उसने केपी लिखा हुआ था पुलिस लिखा हुआ था उस बाइक को बरामत किया था दरसल ये बाइक इसलिए बरामत हुए थी क्योंकि जाच का एक S.O.P. होता है कि यानि कि जिस आरॉपी से पूछताच होती है जिसकी गरफतारी होती है उससे जुड़ी तमाम चीजों को जब्त किया जाता है चाहाँ उसका मुबाइल फोन हो उसके एलेक्रोनिक गैजट्स हो या फिर उसके द्वारा यूज किया जाने वाहन हो उस दिन संजरोई इसी बाइक का इस्तमाल कर रहा था बताया जाता है कि संजरोई जो है वो सिविक वालेंटर है तो लिहाज़ा उसको कोलकता पुलिस की तरुब से बाइक दी गई थी खास बाती है कि ये जो बाइक थी वो कॉलकता कमिशनर के नाम पर थी जब इसमें आगे की तफसीश चुरूई तो पता चला कि कॉलकता पुलिस में जितने भी वाहन इस्तमाल किये जाते हैं वो तमाम वाहन पुलिस कमिशनर कॉलकता के नाम से खरीदे जाते हैं उनको आग पारे सायोगी जो लगातार इस केस को ट्रैक कर रहे हैं कई नई और एहम जानकारियां अब सामने आ रहे हैं